FedEx अपनी कार्गो प्लेंस पे एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम इंस्टॉल करने जा रहा है लेकिन एक ट्रांस्पोर्ट कमपनी को मिलिटरी टाइप डिफेंस सिस्टम की क्या जरुरत दरसल 2003 में बगदाद से टेक आफ करने के कुछी दिर बाद DHL की Airbus A300 B4-203F कार्गो प्लें को 9K34 Estrela-3 मैंपैट से निसाना बनाये गया इस मिसाइल एटाइक से प्लें की एक विंग डैमेज हो गई सारे हैट्रोलिक्स फेल हो गए फिर भी पाइलेट्स ने प्लें को सेफली लैंड करा लिया इस हाथसे के बाद कई ट्रांसपोर्ट कमपनीज ने अपनी प्लेंस को एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम से लैस किया पर कुछ दिनों के बाद उन्हें हटा दिया गया मैंपैट सस्ते दाम पर ब्लैक मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं जिसकी वज़े से आतंगवादी संगठोनों का ये फेवरेट हथियार बन चुका है 1975 से लेकर अब तक इन्फरा रेड सेंसर से लैस मैंपैट से करीब 62 सिविलियन प्लेंस को मार गिराया गया जिसमें हजारों की मौत हो गई ये एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम आई यार गाइडेड मिसाइल को डिटेक्ट करने के बाद एक हाई भीम लेजर से मिसाइल की इन्फरा रेड सेंसर को कन्फ्यूस कर देती हैं और मिसाइल अपने टार्गेट से चुक जाती हैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाई जाए कमेंट करके जरूर बताईएगा